Dear Students, आज हम Tropical Rainforest Region में पाए जाने वाले एक पक्सी की Adaptations को डिसकस करने जा रहे हैं. उस बर्ड का नेम है Tauken. ये देखिए, Tauken की पिक्चर आपको यहां शो की गई है. Tauken कैसा होता है? कैसा दिखाई देता है? ये आप इस पिक्चर के अंदर देख सकते हैं. आईए, अब हम इसकी Adaptations को जान लेते हैं. इस पक्सी की जो सबसे खास बात है, जो सबसे मेन फीचर है, वो ये है कि Tauken बर्ड के पास एक लंबी और स्ट्रॉंग बीक होती है, जो उसे अपना भोजन प्राप्त करने में हैल्प करती है. Tauken बर्ड अपनी स्ट्रॉंग बीक से हाड फ्रूट को भी ब्रेक कर सकता है, उनको क्रैक कर सकता है और उसमें से अपना भोजन निकाल सकता है. इसकी बीक कलरफुल भी होती है, इस बीक की हेल्प से ये बर्ड किसी भी पेड के अंदर जो गहरे होल के अंदर रखा हुआ बोजन है, उसको भी निकाल सकता है और खा सकता है. चलिए, ये फर्स्ट अडप्टेशन है, अब हम सेकिंड अडप्टेशन की बात करते हैं. ये जो बर्ड है, ये बहुत ज़्यादा उचाई पर नहीं उड़ता और ये बहुत ज़्यादा लंबी डिस्टेंस भी कवर नहीं करता, इसलिए इस बर्ड के जो विंग्स हैं, जो पंक हैं, वो भी छोटे-छोटे होते हैं. इन पंकों की हेल्प से ये केवल सोर्ट डिस्टेंस को ट्रेवल करता है, और सोर्ट डिस्टेंस ट्रेवल करके अपने बहुजन को ढूंड लेता है. इसकी जो next adaptation है वो ये है कि टावकेन बर्ड की बोड़ी का कलर पेड़ पोधो की ब्रांचिज से मैच करता है. पेड़ पोधो की जो ब्रांचिज हैं, उनका कलर ग्रीन, ब्राउन, इस तरह का होता है. और इस पक्सी के बोड़ी का जो कलर है, वो भी ग्रीन, ब्राउन, इस हैं वो इसका सिकार ना कर सकें यह जो कलर है यह इसकी प्रोटेक्शन भी करता है नेक्स्ट अडबटेशन की अगर हम बात करें तो टाउकेन के जो फीट हैं वो भी इस तरह से बने उए हैं ताकि वो टहनियों को बहुत अच्छे से पकड़ सके टाउकेन के पंजों में कुल चार उंगलियां होती हैं दो आगे की तरफ और दो पिछे की तरफ इन उंगलियों की वज़े से ही टाउकेन किसी भी पेड़ की टहनी पर आसानी से बैठ सकता है और उस टहनी पर अपनी मजबूत गृप बना लेता है तो ये कुछ अडप्टेशन्स थी जो टाउकेन के बारे में हम जानते हैं और ओके स्टुडेंट्स अब हम अगला जो एनिमल है वो अगली वीडियो में डिसकस करेंगे ओके बाई